हलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल आल राउंडर पे तो फ्रेंड्स आज से हम NCRT शुरू करेंगे 6th class की NCRT पहला लेशन हिस्ट्री की NCRT की बुक जो है आज से हम शुरू करेंगे NCRT के 6th class का पहला लेसन आज हम करेंगे उसमें जो important point आना वही हम करेंगे जो sheetate, pateate, artate, agitate सब जो exam होते हैं उनके लिए सब के लिए NCRT important है तो NCRT करना बहुत जरूरी है अगर आप कोई भी exam की तियारी कर रहे हो तो NCRT करिए NCRT से आपका जो base है न वो मजबूत होगा तो आज से हम NCRT शुरू करेंगे पहले 6th class की NCRT की history की करेंगे फिर 7th की करेंगे फिर 8th की और फिर geo करेंगे हम तो ऐसे हमारी NCRT चलेगी तो आज से शुरू है हमारी NCRT तो जो भी पहले lesson में जो important points है न वो हम देखेंगे आज तो book का नाम है हमारे अतीर फस्ट और पहले lesson का नाम है क्या कब कहां और केसे तो इसमें जो पहला point आता है वो है सायक नदियां उने कहते हैं जो एक बड़ी नदी में मिल जाती है दूसरा point इसमें 47 साल पहले सिंदू नदी के किनारे कुछ आरंबिक नगर फले फुले तीसरा point है आरंबिक नगर जो थे वो 47 साल पहले मतलब 47 साल पहले आज से 47 साल पहले जो सिंदु नदी के किनारे बसे थे तो उसके बाद अगला पॉइंट है इसमें गंगावै इसकी साइक नदियों के किनारे किनारे नगरों का विकास लगवग 25 साल पहले हुआ जो पहले नगर जो सहर बने थे वो गंगा और इसकी साइक नदियों के किनारे बने थे तो नगरों का निर्मान जो है 25 साल पहले हुआ था जो उसके बाद है प्राचेन काल में गंगा वैसोन नदि के आजपास के शेतर को मगद नाम से जाना जाता मगद एक 32 शक्ति साली महा जनपद था तो मगद का आगे बहुत जी कराएगा तो इसका थोड़ा ध्यान में रखें आप इसके बाद है खेती का आरम लगबग 8000 वर्स पहले हुआ था सुलेवान में किर्टर की पहाडियों पे जो भारत की उत्तरपच्छी में मजूद है सबसे पहले गेंवे जोप जाया गया था इंडिया सबद इंडस से निकला है जीसे संस्क्रिट में सिंदू कहा जाता है इरानियों वे यूनानियों ने सिंदू को हिंदोज वे इंदोज तथा इसके पूरम में मजूद भूमी को इंडिया गया था तो बरत नाम का प्रयोग उत्तर पस्ची में रहने वाले लोगों के एक समू के लिए किया जाता था तो बरत जो है लोगों का समू था उसे बरत नाम दिया गया था उस बरत से ही आगी जाके बारत नाम पड़ा इंडिया का अतीत की जानकरी हमें अतीत में लिखी गई पुस् के हाथ से लिखी होने के कारण पांडू लिपी कही जाती है अंग्रेजी में इसे मेनू स्क्रिप्ट कहा जाता है ये लेटिन बाशा के मेन्यू सबद से बना है, जो मेन्यू सबद से बना है जिसका आरता है हाथ हाथ से लिखी होने के कारण इने manuscript कहा जाता है ताड पत्रों के हिमाल्यों पे उगने वाले बुर्ज पेड की छाल से त्यार भोज पत्र पर लिखी मिलती है तो ये पांडू लीपिये जो है वो एक हिमाल्या सेत्र में मिलने वाला एक घुर्ज नाम का एक पेड है उसकी छाल पे लिखी जाती है लिखी मिली है हमें तो ये पांडू लीपिये मंदिरों में व्यारों में मिली है आम लोग प्राकरत बाशा का प्रयोग करते थे उस समय अभिलेक पत्थर वैदातु जैसी फोर सतय पे जो पत्थर थे दात्वे थी जो भी दातू लोही की दातू जो भी दातू थी उस पे जो खोद के लिखे जाते है ना उन्हें अभिलेक कहा जाता था पत्थर वैए इंट से बनी इमारतों के अविसेश चित्रों वैद मूर्तियों का अधियन करने वालों को वर्ष की गणना जो है इशाही दरम के परवर्थ तक इशा मसी के जनम से की जाती है जो हमारा अभी जो सन चल रहा है ना दो हजार उन्नीस चल रहा है अब तो दो हजार साल पहले जो दो हजार साल पहले इशा मसी का जनम हुआ था उनके जनम से हमारी जो ये इश्वी है ना ये चल रहा है इससे पहले इशा पूरव था उनके जनम से पहले का जो समय था वो इशा पूरव के नाम से जाना जाता था तो अंग्रेजी में BC कई वार लिखा हुआ आजाता है इसा पूरो व्या इस्वी ऐसे जैसे हिंदी में इसा पूरो होता है इस्वी होता है इसे इंगलिस में BC लिखा आजाता है BC का मतलब होता है Before Crust AD का मतलब होता है Anodomini तो यह सभी important है आप ध्यान में रखें CE का मतलब होता है Common Era BCE को Before Common Era कहा जाता है यह द्यान में रखें आप भारत में तित्यों के इस रूप का प्रयोग लगबग दो सुबस पहले आरम होगा था तो यह सभी जो important point है पहले lesson में से छेमी क्लास का यह पहला lesson है इसमें सभी के सभी जो important point है वो हमने इस वीडियो में आपके सामने रखे हैं तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और शेर कीजिए आगे भी बने रहेंगे हम आपके साथ दूसरा lesson जल्दी आपके सामने लेके आएंगे धन्यवाद friends